SidharthShukla Bigg Boss 13 में बड़ी चाबियाँ घुमाई उन्होंने, मगर बिग बॉस 14 में भी काफ़ी चाबियाँ उनके हाथ में आ रही हैं। King, TRP king, Bigg Boss 14 king, बहुत सारी चीज़ों से उनको जो है नवाज रहे हैं उनके फैंस ट्विटर पर, सोशल मीडिया पर लगातार टीआरपी किंग बने हुए Sidharth शुक्ला। ऐसे में बिग बॉस 14 के सेकेंड वीक में नॉमिनेशन की प्रक्रिया को फ्रेशर्स को अंजाम देने के लिए कहा गया, लेकिन सीनियर्स जिनको बहुत ज़्यादा पैसा दे के बुलाया गया है उन लोगों से ही पूछा गया कि कृपया अपनी राय बताएँ, कृपया अपनी राय बताएँ। अब ऐसे में शहजाद, अभिनव और जान, ये तीन लोग, तो इन तीनों में से सब लोगों ने वोट दे दिया, सीनियर्स पर छोड़ा गया। सीनियर्स में से हिना ने कहा शहजाद ने इस हफ्ते कुछ ज़्यादा नहीं किया है, तो मेरे हिसाब से मैं उन्हें आगे देखना नहीं चाहती, उन्हें जाना चाहिए। अ, गौहर ने कहा सारा के जाने के बाद थोड़े लॉस्ट हो गए हैं शहजाद, कुछ खास नहीं कर रहे, खामोश से हैं। सलमान खान ने कहा जान चार, अभिनव चार, शहजाद चार। Sidharth, अब तुम्हारे वोट पर डिपेंड करेगा आगे क्या होने वाला है, आप बताओ क्या करना है आगे। Sidharth पर आ गया पूरा फैसला। Sidharth पूरे स्ट्रेस में आ गए कि यार फिर से मुझे बैडमैन बनाने की प्रक्रिया शुरू हो गई, मगर क्या करें, Sidharth को बैडमैन बनाने के बाद ही टीआरपी आती है। उनका वही स्टाइल जो है वो दर्शकों को बहुत पसंद आता है, जब वो डायरेक्ट ओपिनियन देते हैं, ब्लंट ओपिनियन देते हैं, साफ ओपिनियन देते हैं। हाँ तो क्या ऐसा ही है, वही लोगों को पसंद आता है। उन्होंने थोड़ा सा डिप्लोमेसी शुरू की कि ऐसा नहीं है तीनों जन ने कुछ नहीं किया, तीनों ने बहुत अच्छा काम किया। सलमान ने कहा Sidharth एक नाम, और Sidharth एक नाम किसका लेते हैं वो अब तक देख, देखना बाकी है। चूंकि Sidharth अभिनव को पसंद कर रहे हैं, अभिनव और उनका एक कंफर्ट लेवल बना है। जान का गेम भी Sidharth को पसंद आ रहा है, गाना गा करके उसने एक माहौल जमाया था और शुरू से वो जिस तरह से उसकी टैक्टिक्स सामने आ रही है, कल जैसे सलमान खान की बातों से हम ये जज करते हैं कि कौन कहाँ पहुँच रहा है, कहाँ किसका स्थान है, जगह है, उसमें भी जान को जगह मिली कि हाँ जान बहुत स्मार्ट प्ले कर रहे हैं, शहजाद को नहीं मिली। तो क्या Sidharth शहजाद का नाम लेंगे? मगर at the same time Shehzad में बहुत पोटेंशियल है, पंजाब को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, पंजाब का बड़ा एक सपोर्ट है, पंजाब के बहुत लोग हैं जो शो देखते हैं, उनके इमोशंस इन्वेस्टेड हैं, तो उस लहजे से शहजाद को नहीं जाना चाहिए। तो आपको क्या लगता है इस हफ्ते क्या कोई एलिमिनेट होगा? मैं तो फिंगर्स क्रॉस कर रही हूँ कि इन तीनों में से अगर अभिनव हो तो ठीक है, पर बाकी दोनों को एलिमिनेट नहीं होना चाहिए, क्योंकि बाकी दोनों मुझे लगता है दोनों में बहुत पोटेंशियल है, दोनों आगे जान भी जितना भी जैसा भी, भी नज़र आ रहा हो, मगर आगे वो खेल करेगा, मुझे ये पूरा विश्वास है। शहजाद में बहुत पोटेंशियल है, वो भी खेल करेगा, सिर्फ वो अभी लॉस्ट है क्योंकि सारा चलेगी, उसका बॉन्ड नहीं बन पा रहा है किसी से। जैस्मिन से बॉन्ड है, मगर जैस्मिन अपना एक लेयर बनाकर रखती है, उसका एक अपना लेवल है, तो वो उस लेवल पर कनेक्ट नहीं करती जहां सारा कर सकती थी। या फिर अगर शहजाद की जान या किसी और लड़के से दोस्ती होती तो वो कर सकता था। शहजाद शहजाद लॉस्ट हो गया है, उसको एक अच्छा दोस्त नहीं मिल रहा। तो जो अब वाइल्ड कार्ड में कोई ऐसा आए जिससे शहजाद की दोस्ती बने, मुझे देखना है वो शहजाद और जान को देखना है आगे। आ, तो ऐसे में या तो एलिमिनेशन ना हो या फिर मिस्टर बाबू जो हैं वो जा सकते हैं बाहर फिलहाल के लिए, बाद में वाइल्ड कार्ड तो आएंगे ही। तो आप क्या सोचते हैं इस बारे में? Sidharth ke hath mein एक बार फिर घर के एलिमिनेशन की, EVICTION ki chabhi है। किसे घुमाएंगे, किसे लॉक करेंगे और किसे आज़ाद कर देंगे? घर में कौन दो लोग को लॉक रहने देंगे? यहाँ पर सब लोग बड़ी खुशी खुशी लॉक होते हैं और आज़ाद होते वक्त लोगों को रोना आता है। तो कौन होगा आज़ाद, देखते हैं। बने रहे हमारे साथ। Fifafooz पर बिग बॉस की भी सभी खबरों का सिलसिला जारी है।